नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे wordpad एप्लीकेशन के बारे में कि wordpad एप्लीकेशन को कैसे ओपन करते हैं और wordpad के सभी ऑप्शंस को कैसे यूज करते हैं। दोस्तों wordpad एक प्रकार का प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन है। प्री इंस्टॉल के बारे में हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं। प्री इंस्टॉल्ड एक प्रकार का ऐसा एप्लीकेशन होता है जो कि हमें विंडो operating system के साथ में ही प्रोवाइड हो जाता है, यानी कि इसको हमें अगर अपने computer में ऑपरेट करना है तो हमें इसे अलग से इंस्टॉल करवाने की आवश्यकता या इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं होती है। ये हमें विंडोज़ operating system के साथ में ही प्रोवाइड हो जाता है। तो इसको ओपन करने के लिए हमें विंडोज़ एसेसरीज में जाके wordpad नामक ऑप्शन पे क्लिक करना होता है, जिससे ये wordpad ओपन हो जाता है और हम उस पर कोई भी एक सिंपल डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे wordpad एप्लीकेशन के बारे में और wordpad एप्लीकेशन को कैसे ओपन करें और उसके जो विंडो ओपन होके आती है तो विंडो में कौन से ऑप्शंस कहाँ पर होते हैं और कौन से पार्ट को किस नाम से जाना जाता है। तो आज की वीडियो में हम आपको wordpad की विंडो के बारे में बताएंगे। अगले वीडियो में हम विंडोज़ जो wordpad एप्लीकेशन है उसके कौन से ऑप्शन कहाँ पर हैं और उनका क्या यूज है उसकी भी चर्चा हम आगे वाले आने वाले वीडियोज़ में करेंगे। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे wordpad window को कैसे ओपन करें, यानी wordpad एप्लीकेशन को कैसे ओपन करें और wordpad की जो विंडो ओपन होके आती है उसका पूरा परिचय हम आपको करवाने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे जाके ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम अपने चैनल पे अपलोड करें उसकी सूचना आपको तुरंत ही मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और आपको बताते हैं कि wordpad एप्लीकेशन को कैसे ओपन करें। तो सबसे पहले हम स्टार्ट पे क्लिक कर लेते हैं। ये आपको स्टार्ट बटन नज़र आ रहा है, स्टार्ट पे क्लिक करें। हमने आपको ऑलरेडी एक वीडियो दिया है विंडोज़ एसेसरीज नाम से। विंडोज़ एसेसरीज ऐसी जगह होती है, यानी एसेसरीज ऐसी जगह होती है जहां पर क्लिक करके हम ये पता लगा सकते हैं कि कौन-कौन से एप्लीकेशंस या प्रोग्राम हमें operating system के साथ में मिले हुए हैं, यानी हमें पहले से ही प्रोवाइड किए गए हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले स्टार्ट पर क्लिक करना होगा, फिर हम ऑल प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे। ऑल प्रोग्राम में जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमें एसेसरीज नाम का ऑप्शन नज़र आ रहा है। अगर आप विंडो 10 चलाते हैं तो उसमें ये ऑप्शन विंडोज़ एसेसरीज नाम से उपलब्ध होगा, तो उसमें क्लिक करके आप ये देख सकते हैं कि कौन-कौन से एप्लीकेशन आपको विंडोज़ 10 के साथ में मिले हुए हैं। अभी हम इस समय विंडोज़ 7 चला रहे हैं, तो विंडोज़ 7 में ये ऑप्शन एसेसरीज नाम से है, जहां पर हम ये देख सकते हैं कि कौन-कौन से एप्लीकेशन हमें विंडोज़ 7 के साथ में मिले हुए हैं, उनको हमने अपनी तरफ से इंस्टॉल नहीं किया है, वो हमें ऑलरेडी विंडोज़ operating system के साथ में ही मिले हुए थे। तो हम एसेसरीज पे क्लिक करेंगे। जैसे एसेसरीज पे क्लिक करते हैं, ये देखिए Bluetooth, file transfer, calculator, command prompt, math input, notepad, paint, तो ये कुछ एप्लीकेशन हमें यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, लेकिन हमें यहाँ से wordpad नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन ये wordpad एसेसरीज के अंतर्गत ही आता है। अगर आपको यहाँ पर wordpad नहीं नज़र आता है, फिर आप इसको कैसे ओपन करेंगे? उसके लिए हम क्या करेंगे कि हम या तो डायरेक्टली यहाँ से सर्च प्रोग्राम एंड फाइल्स पे आके wordpad लिख सकते हैं कीबोर्ड से। जैसे ही हम wordpad लिखेंगे तो हमारे सामने wordpad सर्च होके आ जाता है। W O R D P A D एक साथ लिखना है, इसमें स्पेस नहीं करना है। ये देखिए जैसे हमने wordpad लिखा, सर्च में ये देखिए wordpad आ गया है। अब इस पर हम एंटर कर सकते हैं या फिर माउस से क्लिक करेंगे तब भी ये ओपन हो जाता है। ये देखिए हमारे सामने wordpad की आ गई है, होके आ गई है। अगर सर्च से भी आपको wordpad नहीं मिलता है तो आप इसको कैसे ओपन करेंगे? सबसे पहले आपको स्टार्ट में क्लिक कर लेना है। स्टार्ट में क्लिक करने के बाद ऑल प्रोग्राम पे चले जाना है। ऑल प्रोग्राम में जाने के बाद एसेसरीज पे जाना है। उसके बाद रन में क्लिक करना है। रन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक रन डायलॉग बॉक्स आपके सामने दिख जाएगा और यहाँ पर आप लिखेंगे wordpad, W O R D और पी ए डी। देखिए नीचे हमारा लिस्ट में दिख गया है, तो वहाँ पे क्लिक कर देंगे। wordpad पे क्लिक करके ओपन करेंगे और क्लिक करेंगे तो हमारे सामने wordpad की विंडो खुल के आ जाएगी। जो रन डायलॉग बॉक्स है, अगर रन डायलॉग बॉक्स आपको एसेसरीज में नहीं मिलता है तो आप सीधे कीबोर्ड से window button plus R, window plus R button दबाएंगे तो आपके सामने रन डायलॉग बॉक्स आ जाएगा और उस पर wordpad आप लिख करके एंटर करेंगे तो आपका wordpad नाम का एप्लीकेशन खुल जाएगा और उसकी विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो ये देखिए हमारे सामने wordpad की विंडो खुल के आ गई है। अब wordpad window को हम एक तरफ से समझना चालू करेंगे कि हम wordpad window में कौन सी चीज़ें कहाँ पर हैं, कौन से ऑप्शंस को हम किस नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले जो ऊपर वाली पट्टी है, ये देखिए आप देख पा रहे हैं, इस पट्टी को हम टाइटल बार कहते हैं। टाइटल बार कहने के पीछे जो वजह है, टाइटल का मतलब दोस्तों होता है शीर्षक, और टाइटल बार में हमें दो शीर्षक नज़र आते हैं, एक तो फाइल का नाम और दूसरा एप्लीकेशन का नाम, यानी इस समय कौन सा एप्लीकेशन चल रहा है और उस पर कौन सी फाइल खुली है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इस समय जो एप्लीकेशन ओपन है वो wordpad है और इस पर अभी हमने कोई फाइल बना के उसका नाम नहीं दिया है, इसलिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है। जैसे ही हम कोई फाइल बना के उसका नाम लिखेंगे, यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट हट जाएगा और जो भी नाम हम फाइल का देंगे वो यहाँ पर लिख जाएगा।
तो हम टाइटल बार को एक तरफ से समझना चालू करते हैं कि टाइटल बार में सबसे बाएं तरफ, ये देखिए सबसे लेफ्ट मोस्ट में ये एप्लीकेशन का आइकन होता है दोस्तों। ये देखिए आप देख पा रहे हैं ये एप्लीकेशन का आइकन है। इसके बाद ये यहाँ से लेके जो सेव का आइकन आपको दिख रहा है, सेव नाम का ऑप्शन, और ये अंडू और ये रीडू, और फिर ये हमारे सामने एक डाउन एरो दिख रहा है। तो ये डाउन एरो से लेके ये सेव तक का जितना भी पोर्शन आपको दिख रहा है इसे हम quick access toolbar कहते हैं। quick access toolbar को हम इस रिबन को, रिबन बोलते हैं इसको, इस रिबन के ऊपर भी रख सकते हैं और चाहे तो इस डाउन एरो में क्लिक करके ये देखिए लिखा हुआ शो बिलो द रिबन, तो ऐसे क्लिक करेंगे तो देखिए नीचे भी आ जाता है। तो यानी quick access toolbar को हम रिबन के ऊपर या रिबन के नीचे भी लगा सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट यानी सिस्टम की तरफ से हमें ये quick access toolbar जो है रिबन के ऊपर ही दिया जाता है, यानी टाइटल बार में ही मिलता है। हम इसको अपनी इच्छा अनुसार नीचे भी लगा सकते हैं। quick access toolbar में जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस हैं यानी जो हमें सिस्टम की तरफ से मिलते हैं वो सेव, अंडू और रीडू मिलते हैं। इसमें हम अपनी मर्जी से कोई भी नया ऑप्शन जोड़ सकते हैं और उसको हटा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमें बोल्ड ऑप्शन इस पर ऐड करना है तो हम बोल्ड ऑप्शन पे राइट क्लिक करेंगे और add to quick access toolbar पे क्लिक कर देंगे तो ये देखिए बोल्ड ऑप्शन यहाँ पर ऐड हो चुका है। इसको हमें हटाना होगा तो हम इसी पे फिर से राइट क्लिक करेंगे, remove from the quick access toolbar पे क्लिक करेंगे और ये यहाँ से रिमूव हो जाता है। चलिए इस quick access toolbar को हम वापस से टाइटल बार में ही रख देते हैं। Show above the ribbon click करेंगे, ये देखिए वापस यहाँ पर आ चुका है। तो सब टाइटल बार जो है वो सबसे पहला ऊपरी हिस्सा होता है किसी भी एप्लीकेशन का, और इस पे आप wordpad पे देख पा रहे हैं कि सबसे टाइटल बार में जो सबसे बायां हिस्सा है वो क्या कौन सा है, वो है एप्लीकेशन आइकन, उसके बाद quick access toolbar और फिर यहाँ पर दो शीर्षक, एक फाइल का नाम और दूसरा एप्लीकेशन का नाम। उसके बाद हम आ जाते हैं सबसे राइट मोस्ट एरिया में यानी सबसे दाएं तरफ। तो ये हमारे प्रोग्राम कंट्रोल बटन कहलाते हैं, इनको हम कैप्शन बटन के नाम से भी जानते हैं। इसको क्लोज बटन, इसको मैक्सिमाइज एंड रिस्टोर बटन और इसको मिनिमाइज बटन बोलते हैं। अभी इसको रिस्टोर बटन कहा जा रहा है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं ये देखिए अब विंडो हमारी जो है छोटी हो गई है। अब इसी को हम मैक्सिमाइज बटन कह सकते हैं। तो इसको maximise restore button, close button और इसको मिनिमाइज बटन बोलते हैं। इन तीनों को एक साथ हम प्रोग्राम कंट्रोल बटन या कैप्शन बटन बोलते हैं। अब उसके नीचे वाली पट्टी में आ जाते हैं तो इसको हम मेनू बार कह सकते हैं। मेनू बार में हमारे तीन मेनू हैं, इनको हम टैब भी बुला सकते हैं। सबसे पहला है नीला टैब जो आपको दिख रहा है, इसे हम फाइल टैब की संज्ञा दे सकते हैं। फाइल टैब में हमारे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, new, open, save, save as, print, page setup, send in email, about wordpad and exit.
तो ये हमारा जो नीला टैब है इसको हम फाइल टैब कह सकते हैं और ये हमारा होम टैब है और ये व्यू टैब है। तो इस मेनू बार में हमारे पास टोटल तीन मेनू है या कह सकते हो तीन टैब हैं। बाय डिफ़ॉल्ट यानी सिस्टम की तरफ से हमें होम वाला टैब खुला मिलता है। ये देखिए होम टैब हमारा खुला हुआ है और होम टैब के अंतर्गत जितने भी ऑप्शन आते हैं हमें इस नीचे यहाँ पर पट्टी में दिखाई दे रहे हैं। इस पूरी पट्टी को हम लोग रिबन कहते हैं, यानी ये जो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं इस पूरी पट्टी को हम रिबन कह सकते हैं, यानी ये होम टैब की रिबन है। और होम टैब की रिबन जो है पांच ब्लॉक्स में बटी हुई है। पहला ब्लॉक है क्लिपबोर्ड, दूसरा ब्लॉक है फॉन्ट, तीसरा ब्लॉक है पैराग्राफ और चौथा ब्लॉक है इंसर्ट, पांचवा ब्लॉक है एडिटिंग। यानी होम टैब की जो रिबन है ये पूरी पट्टी है ऑप्शंस की, ये पांच भागों में बटी हुई है। इन ब्लॉक्स को जो बांटा जाता है वो अलग-अलग ऑप्शंस में अवेलेबल होते हैं। उन ऑप्शंस को उनके कार्यों के आधार पर बांट दिया जाता है। जैसे कि फॉन्ट से रिलेटेड ऑप्शंस, ये जो ऑप्शंस दिख रहे हैं सब फॉन्ट से रिलेटेड हैं और इनको फॉन्ट ब्लॉक में रखा गया है। पैराग्राफ से रिलेटेड ऑप्शंस को पैराग्राफ ब्लॉक में रखा गया है। इंसर्ट से रिलेटेड ऑप्शंस को इंसर्ट ब्लॉक में रखा गया है। एडिटिंग यानी बदलाव संबंधी ऑप्शंस को एडिटिंग ब्लॉक में रखा गया है और क्लिपबोर्ड संबंधी ऑप्शंस को क्लिपबोर्ड वाले ब्लॉक में डाला गया है। इन ब्लॉक्स को हम डायलॉग बॉक्स भी कहते हैं। तो ये आप देख पा रहे हैं कि इस समय होम नाम का जो टैब है वो खुला है। ये बाय डिफ़ॉल्ट टैब खुला ही रहता है, ऑलरेडी आपको खुला मिलता है। और ये इसकी रिबन कहलाएगी और रिबन जो है पांच भागों में बटी हुई है। पहला ब्लॉक क्लिपबोर्ड, दूसरा फॉन्ट, तीसरा पैराग्राफ, चौथा इंसर्ट और पांचवा हमारा एडिटिंग ब्लॉक कहलाएगा। इस तरह से हम आगे आगे वाले ब्लॉक टैब को भी देख लेते हैं। तीसरा टैब हमारा व्यू टैब। व्यू टैब में टोटल हमारे पास तीन टैब, तीन ब्लॉक हैं। पहला है जूम ब्लॉक, दूसरा है शो आर हाइड ब्लॉक और तीसरा है सेटिंग ब्लॉक। इस तरह से व्यू में टोटल तीन ब्लॉक हैं, जूम, शो आर हाइड और सेटिंग ब्लॉक। अब हम नीचे आ जाते हैं तो ये जो हमारा दिख रहा है ये हमारा रूलर कहलाता है, जिस पे आपको नंबर्स नज़र आ रहे होंगे वन टू थ्री। तो ये इंचेज हैं दोस्तों। इसकी मदद से हम किसी डॉक्यूमेंट को बनाने में आसानी से उसकी माप ले सकते हैं कि हमें कोई भी डॉक्यूमेंट कितने मेजरमेंट का रखना है, उसकी लंबाई और चौड़ाई क्या रखनी है। ये अभी इंचेज में दिया है, इसे हम रूलर कहते हैं। अभी इस रूलर में जो है इंचेज वाली माप लगी हुई है, मेजरमेंट यूनिट लगी हुई है। और ये देखिए व्यू टैब में सेटिंग वाले ब्लॉक में मेजरमेंट यूनिट नाम का ऑप्शन है। तो यहाँ पर हम माप बदल भी सकते हैं, चाहे तो रूलर में सेंटीमीटर, पिक्सल्स या पॉइंट्स या फिर पिक्स, पिक्स वगैरह भी लगा सकते हैं।
तो यहाँ पर अभी इंच दिया हुआ इसे हम रूलर कहते हैं। और ये मार्जिन है दोस्तों, ये देखिए यहाँ से इतना जो दिया है ये मार्जिन है, यानी इतना छोड़ के ही अगर आप कुछ लिखेंगे तो अगर इसे आप कागज़ पर प्रिंट करेंगे तो इतना छोड़ कर ही वो छापेगा। और ये जो हमारा वाइट वाइट एरिया दिख रहा है ये हमारा वर्किंग एरिया है, टेक्स्ट एरिया भी इसे आप कह सकते हो, यानी जहाँ पर हम टेक्स्ट लिखते हैं और अपनी फाइल को तैयार करते हैं। अब इसके नीचे आ जाते हैं, ये पट्टी आपको वाइट कलर की दिख रही होगी जस्ट टास्क बार के ऊपर। तो इधर आप देख पा रहे हैं ये इसे हम जूम स्लाइडर या स्लाइडर भी कहते हैं। इसको जैसे ही आप राइट की तरफ स्लाइड करेंगे तो हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो जूम होगा, और जैसे ही हम लेफ़्ट की तरफ आते हैं ये जूम आउट होता है। जूम आउट से हम किसी चीज़ को दूर से देखते हैं और जूम इन किसी चीज़ को पास से देखने का एक प्रोसेस होता है। तो जूम इन, जूम आउट और जूम, ठीक है, यानी हंड्रेड परसेंट लगा हुआ है तो यानी नॉर्मल जूम कहलाता है। जैसे ही हम हंड्रेड परसेंट से ऊपर जाते हैं ये जूम इन की कैटेगरी में जाता है, जैसे ही हम हंड्रेड परसेंट से नीचे आते हैं ये जूम आउट की कैटेगरी में माना जाता है। तो आशा है कि दोस्तों आपको ये जो wordpad की विंडो का परिचय है पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम आपको wordpad के अप जो ऑप्शंस हैं उनके बारे में बताना चालू करेंगे। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो कृपया वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।